प्रणाम। दोस्तों, आज हम इस एपिसोड में एक अलग विषय पे बात करने वाले हैं। यानी हमारे यहाँ पे काफ़ी लोग हनुमान जी की साधना करते हैं, उनकी भक्ति करते हैं। कुछ लोगों का हनुमान जी पे विश्वास इतना होता है कि वे पूरे जिंदगी हनुमान जी की ही साधना करते हैं, जो कि हमारे हनुमान जी है भी वैसे ही, जो हमारे सारे कष्टों का निवारण करते हैं, जो हमारे सारे सुख दुख सुन लेते हैं और उस पे अच्छे से हमारी रक्षा भी करते हैं। तो धरती पे जब धर्म की रक्षा करने की बात आती है तो हनुमान जी हमेशा तत्पर रहते हैं। आप उनकी लीलाएं अगर देखेंगे तो अगर आप उनके बारे में कुछ पढ़ते हैं तो उसमें आपको देखने को मिलता है कि जब वे बाल अवस्था में थे तो वे काफ़ी शरारती थे, नटखट थे, काफ़ी ऐसी चीज़ें करते रहते थे जिससे दूसरों को परेशानी हो। तो उनका स्वभाव भी वैसा ही नटखट रहा है। एक बार की बात है कि एक ऋषि अपने ध्यान में मग्न थे और हमारे हनुमान जी उन्हें काफ़ी परेशान कर रहे थे। तो हमारे ऋषि काफ़ी गुस्सा हो गए, उन्होंने उन्हें श्राप भी दिया कि आप अपनी सारी शक्तियों का विस्मरण हो जाएगा आपको, यानी आपको आपकी शक्तियों का स्मरण नहीं रहेगा। फिर काफ़ी हनुमान जी ने माफ़ी मांगी, विवंचना की, याचना की, तब जाके ऋषि मुनि प्रसन्न होके उन्होंने कहा कि जब जब तुम्हारे साधक या जब तुम्हारे भक्त तुम्हें अपनी शक्तियों का स्मरण करवाएंगे या याद दिलाएंगे, तब तुम्हें अपनी सारी शक्तियों का स्मरण होगा और उनके कष्ट का निवारण आप तुरंत कर सकोगे। ऐसा आशीर्वाद भी दिया ऋषि मुनियों ने। तो ऐसे ही हमारे हनुमान जी जो हमारे संकट निवारण करते हैं, या फिर अगर हम किसी संकट में पड़ते हैं तो हमेशा हमारे पीछे खड़े रहते हैं। तो जब हम उनकी साधना करते हैं तो काफ़ी लोग उनके मंत्रों की साधना करते हैं, कुछ लोग हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, कुछ लोग सुंदरकांड का पाठ करते हैं। तो ऐसा ही एक अद्भुत एक अष्टक है हमारे हनुमान जी का, जिसे हम जानते हैं संकट मोचन अष्टक, यानी संकट मोचन हनुमान अष्टक, ये नाम से ये अष्टक जाना जाता है। तो ये अष्टक की साधना हमें क्यों करनी चाहिए या फिर इसकी निर्मित कैसे हुई? तो संकट मोचन हनुमान अष्टक की निर्मित हमारे पंडित गोस्वामी तुलसीदास जी ने की थी। इसमें आठ पद है, इसीलिए तो इसे अष्टक कहते हैं।
तो संकट मोचन अष्टक की साधना हमें क्यों करनी चाहिए? कभी-कभी कुछ लोगों में ऐसा देखा गया है कि उन्हें आत्मविश्वास नहीं होता। कभी-कभी हमें खुद को भी ऐसा लगता है कि जितना कॉन्फिडेंस मुझ में होना चाहिए वो आ नहीं रहा है, काफ़ी मैं लो फील कर रहा हूँ। कभी-कभी हम कहीं संकट में फंस जाते हैं, कभी-कभी कुछ शत्रु होते हैं जो हमें तकलीफ देने की सोचने लगते हैं। तो ऐसे सारे जो संकट हम पे आते हैं, तो ऐसे समय अगर आप संकट मोचन अष्टक की साधना करते हैं तो काफ़ी हद तक आपको इसमें से छुटकारा मिल सकता है। दूसरा है कि घर में सुख शांति पाना चाहते हैं, या तो फिर जो नकारात्मक शक्तियां होती है जो हमें कभी-कभी तकलीफ दे भी सकती है, तो अगर आपको आपके घर में ऐसा लग रहा है कि कहीं नेगेटिव पावर्स भी हैं, घर में काफ़ी झगड़े हो रहे हैं, घर में कुछ अशांति फैल गई है, तो ऐसे समय भी आप ये संकट मोचन हनुमान अष्टक का पठन कर सकते हैं। तो ये पठन हम कौन से समय कर सकते हैं? तो इसका अनुष्ठान भी आप कर सकते हैं। अगर अनुष्ठान करना चाहते हैं तो पूर्ण 21 दिन का अनुष्ठान कीजिए। यानी सबसे पहले हमें उसमें करना होता है संकल्प। आप किसी हनुमान जी के मंदिर में जाके भी ये कर सकते हैं, या तो फिर आप अपने घर में भी ये अनुष्ठान कर सकते हैं। लेकिन कोई भी अनुष्ठान शुरू करने से पहले हमें संकल्प करना पड़ता है, उसमें बोलना पड़ता है कि ये चीज़ हम क्यों कर रहे हैं। तो संकल्प कैसे करते हैं ये तो मैंने एक इसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, आप वो वीडियो देख सकते हैं कि संकल्प किस तरीके से किया जाता है। तो संकल्प होने के बाद उस दिन से आप ये अष्टक बोलना शुरू कर सकते हैं। रोज अगर आप एक दिन भी ये अष्टक का पठन करते हैं तो भी काफी आपको फायदा होता है। लेकिन जो कि हम अनुष्ठान कर रहे हैं तो 3 बार, 7 बार या तो फिर 11 बार आप इसका रोज पठन कर सकते हैं। पठन करने का उचित समय कौन सा है? तो शाम को 6:30 बजे से लेके 7:30 बजे तक। ये जो अष्टक है वो काफी 8 पदों में है तो काफी छोटा है, यानी एक अष्टक बोलने के लिए आपको 3 से 4 मिनट लगते हैं। यानी अगर आप 3 बार कर रहे हैं तो 9 से 10 मिनट में आपका ये हो जाएगा। अगर ज्यादा बार कर रहे हैं तो थोड़ा समय लगेगा, लेकिन 1 घंटे में तो हो ही सकता है। तो जब कभी आप ये अनुष्ठान शुरू करेंगे तो अगर आपके घर में राम जी की तस्वीर है तो उसके सामने अच्छे से आसन लगाइए, उसके सामने बैठिए, क्योंकि हमारे हनुमान जी भी राम भक्त थे, तो अगर हम राम जी की प्रतिमा के सामने बैठ के करते हैं तो वो काफी उचित रहेगा। हनुमान जी की साधना कर रहे हैं तो अगर आपके घर में हनुमान जी की तस्वीर है तो वहां पे बैठ सकते हैं। अगर तस्वीर नहीं है घर में, अगर मंदिर भी नहीं है, लेकिन आप अच्छे से आसन लगा के एक रूम में अच्छी जहाँ पे आप साधना करते हैं या फिर शुरुआत करना चाहते हैं तो ऐसे में अच्छे से आसन लगाइए, अच्छे से स्नान करने के बाद पूजा अर्चना कीजिए। पूजा करते समय जब हम दीपक जलाते हैं तो अगर हम हनुमान जी की साधना कर रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा घी या तो फिर चमेली का जो तेल होता है उसका दिया जलाया जाता है, ताकि उससे जो रोशनी फैलती है, उससे जो वाइब्रेशंस मिलते हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से हम ले सकते हैं। अच्छे से भोग चढ़ाइए, तो भोग में हम क्या तो शेंग की लड्डू दिखा सकते हैं या तो फिर चना दिखा सकते हैं, चना और गुड़ दिखा सकते हैं, या तो फिर सिंग और गुड़ दिखा सकते हैं। तो ये सारी चीजें हम भोग में रख सकते हैं। दूसरी बात ये है कि ये अष्टक जब आप बोलेंगे यानी शुरुआत करेंगे तो इसे अच्छे से पहले एक बार इसे पठन कर लीजिए, कैसे उसके उच्चार है, कैसे इसे बोलना है, वो पहले अच्छे से सीख लीजिए और फिर इसका अनुष्ठान शुरू कीजिएगा। तो ये 21 दिन का ये जो संकट मोचन हनुमान अष्टक है, इसका पठन जब आप धीरे-धीरे करने लगेंगे तो थोड़े दिनों के बाद आप खुद महसूस करेंगे कि आपके घर में काफ़ी शांति लग रही है। जो भी छोटी-छोटी चीज़ों को लेके परेशानियां होती थी या तो फिर झगड़े होते थे वो धीरे-धीरे कम होने लगे हैं। घर में अगर बच्चे भी हैं तो उन्हें अगर किसी की नज़र लग गई है या तो फिर कहीं बाहर जाके आए हैं तो कुछ चीज़ें जुड़ भी जाती हैं, तो अगर वो तकलीफ है तो उसमें भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। तो ये साधना हमें क्यों करनी चाहिए, ये आपको प्रश्न पड़ेगा। तो हमारा आत्मविश्वास टिका रहे, हमारा मनोबल बढ़े, ये चीज़ के लिए हमें ये साधना करनी है। दूसरा कि हमारी विचारात्मक यानी हमारी जो रचनात्मक शक्तियां हैं उसको बढ़ोतरी देने के लिए भी हम ये साधना कर सकते हैं। तीसरी चीज है कि अगर हम किसी संकट में फंस गए हैं या फिर कुछ काम हमारे बन नहीं रहे हैं, काफी लंबे समय से हम एक कार्य के निर्णय लेने की आ, सोच रहे हैं या निर्णय ले नहीं पा रहे हैं, या तो फिर किसी चीज का रिजल्ट नहीं मिल रहा है और काफी लंबे समय तक हम वो चीज में फंसे हुए हैं, ऐसी अगर कोई समस्या है तो ऐसे में भी आप ये संकट मोचन हनुमान अष्टक की साधना कीजिए, उससे काफी फायदा होता है। दूसरा चीज ये है कि हनुमान जी हमें ताकत देने वाले देवता हैं। तो अगर आपको कोई शारीरिक तकलीफ है या तो फिर मानसिक रूप से अगर आप कहीं पे थक गए हैं या फिर आप सोच रहे हैं कि मैं बहुत नेगेटिव सोचने लगा हूँ या सोचने लगी हूँ, तो ऐसे में भी अगर आप ये अष्टक का पठन करते हैं तो आपकी विचारधाराएं बदलने लगेंगी, आप ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव विचार करने लगेंगे और आपका जो थकान है, फिर वो मानसिक हो या फिर शारीरिक हो, वो दोनों धीरे-धीरे कम होने लगेंगे। तो जैसे हनुमान जी की ताकत है उतनी तो नहीं, लेकिन थोड़े अंश तक तो हम उनसे ये आराधना कर ही सकते हैं कि जितनी आपकी ताकत है उसमें से थोड़ी ताकत हमें भी मिले, हम भी हमारे जीवन में अच्छे विचार ला सके, अच्छी सोच पाए और अच्छा कुछ कार्य कर सके। तो ऐसे ये हनुमान अष्टक आप जरूर कीजिएगा। घर में बैठ के भी साधना हो ही सकती है। अगर घर में कुछ परेशानी है तो किसी मंदिर में जाके अच्छे से आसन लगा के आप ये कर सकते हैं।
जिस दिन आपका ये 21 दिन का अनुष्ठान पूर्ण हो जाए, उसके दूसरे दिन आप ये चीज़ का हवन भी कर सकते हैं। हवन करने के बाद हम हमारे गौ माता को जो गोग्रास होता है या फिर आप घर में जो भी भोग लगा रहे हैं, जो भी खाना बनाते हैं, वो छोटी सी प्लेट में लीजिए और हमारे गौ माता को भी उसका भोग चढ़ाइए। इससे अनुष्ठान पूर्ण होता है। तो हवन कीजिए, गौ माता की सेवा कीजिए और फिर हनुमान जी की साधना तो आप कर ही सकते हैं। ऐसे नहीं है कि सिर्फ अनुष्ठान ही करना है, अनुष्ठान होने के बाद भी आप रोज जब हम घर में दिया बत्ती लगाते हैं तो दिया बत्ती लगाने के बाद ये अष्टक आप एक बार बोल सकते हैं। जैसे जैसे साधना बढ़ेगी वैसे वैसे आपको अच्छे अनुभव ज़रूर मिलेंगे। और ये चीज़ करने से ही होगी, उसके लिए करना पड़ेगा आपको। मैं तो हमेशा करती हूँ, जब मुझे ऐसा लगता है कि किसी कार्य में फंस गई हूँ या फिर बहुत थकान महसूस हो रही है, कुछ नए विचार नहीं आ रहे हैं, कुछ अच्छी सोच नहीं आ रही है, तो ऐसे समय जब हम ये अष्टक करते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा होता है। तो मैंने तो अच्छे अनुभव लिए हैं, आप भी ज़रूर इसके अनुभव लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही एक विषय के साथ। तब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और जो हनुमान जी के भक्त हैं वे तो ज़रूरी अनुष्ठान कीजिएगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले। धन्यवाद।